StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का study iq में। और नेटफ्लिक्स की एक बड़ी फेमस सीरीज है, आजकल बड़ा ट्रेंड कर रही है, जिसका नाम है Khakee The Bihar Chapter, और ये बेस्ड है रियल लाइफ बुक पे, इंस्पिरेशन है from a book written by a very famous IPS officer Shri Amit Lodha, जो राजस्थान के रहने वाले हैं और बिहार कैडर के आईपीएस ऑफिसर हैं, currently inspector general of police के रैंक पे हैं। और इनकी जो लाइफ जर्नी है उस पर बेस्ड है कि कैसे one of the most notorious gang Mahato gang का इन्होंने ट्रैक किया और कैसे और उसको पकड़ा, उसके ऊपर ये सीरीज बेस्ड है। काफी बड़े-बड़े एक्टर्स इसमें, इस, इस सीरीज में आप देख सकते हैं नेटफ्लिक्स में। तो बात वो नहीं है, बात ये है कि अब इनके ऊपर एफआईआर हो गई है बिहार की स्पेशल अगर विजिलेंस डिपार्टमेंट की हम नोटिफिकेशन देखें और साथ-साथ देखेंगे इनके ऊपर इंक्वायरी हो गई और पेंडिंग इंक्वायरी इनको सस्पेंड भी कर दिया गया है। तो काफी बड़ी न्यूज है ये, और जो आज के अगर हम देखें सिविल सर्वेंट्स है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना कि ऐसा क्यों हुआ है। और सोशल मीडिया लाइमलाइट में रहने के अपने पेरिल्स हैं जो शायद आज श्री amit lodha जी के ऊपर भी देखने को मिल रहे हैं। तो इसके बारे में बात करेंगे, why was he suspended, what do the rules say. तो कल ये सडनली न्यूज आई दैट बहुत समय से इनफैक्ट न्यूज आ रही थी कि ये Khakee सीरीज जो है it was trending everywhere, Twitter हो, सोशल मीडिया, जो भी प्लेटफॉर्म्स आप देखिए, इनफैक्ट मैंने भी थोड़ा बहुत देखा है, इस, uh, काफी अच्छे तरीके से बनाई गई है, तो मैं इसको प्रमोट नहीं कर रहा हूं, बट कहने का मतलब यह है कि मेरे मेरे भी अगर कहूँ जहन में ये सवाल उठा था कि जनरली ये जो नेटफ्लिक्स है या फिर जैसे आप देखेंगे कि ये एक तरीके का बुक से इंस्पिरेशन लिया गया था या बुक डील्स होती हैं, तो उसमें आज के समय में आप देखेंगे बहुत ज़्यादा स्क्रूटनी रहती है गवर्नमेंट की, एक एक चीज़ पे नज़र रहती है। और उसके बाद अगर आप देखेंगे कि ये जब सीरीज बहुत ज़्यादा फेमस हो गई, हिट हो गई, तो of course there are certain commercial angles जिसके बारे में लोग सोच सकते हैं। ऐसे ही शायद कुछ हुआ जिसके बाद आप देखेंगे कि न्यूज़ आने लगी सारे प्लेटफॉर्म्स पे कि that he has been suspended pending inquiry, और स्पेशल जो आपकी विजिलेंस डिपार्टमेंट है उन्होंने इंक्वायरी और अदर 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 जो सेक्शंस हैं आईपीसी की धाराएं उन पे लगाई हैं, जिसके बाद इनको सस्पेंड कर दिया गया है। तो ये ऑफिशियल ट्वीट है, अगर आप देखेंगे प्रिवेंशन ऑफ corruption एक्ट 1988 जो बाद में 2018 में अमेंड कर दिया गया था, उसके तहत करप्शन के एलिगेशंस लगाए गए हैं, फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज पाई गई हैं। ऐसा पाया गया कि Netflix and Friday story teller जो जिन्होंने ये बनाई है सीरीज, उनके साथ पाया गया कि कोई तरीके का कमर्शियल ट्रांजैक्शन हुआ है, इनकी वाइफ के अकाउंट में पैसे पाए गए हैं जरूरत से ज्यादा, जिसको ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए। और जो बिहार चैप्टर Khakee करके जो ये सीरीज बनी है The Bihar Chapter, तो ये उसी बुक पे बेस्ड है जो बुक श्री amit lodha जी ने लिखी है। और विजिलेंस यूनिट ऑफ बिहार ने ये बोला है कि इन्होंने पैसे लिए हैं उसके लिए। माना ये जा रहा था कि शायद उन्होंने बोला था कहीं पे किसी शो पे कि इन्होंने सिर्फ एक रुपये चार्ज किए थे इस नेटफ्लिक्स की सीरीज के लिए, लेकिन अब जो न्यूज़ आ रही है उसके हिसाब से माना जा रहा है कि शायद इनके वाइफ के अकाउंट में कुछ पैसे मिले हैं जो अनअकाउंटेड हैं, जिनकी डिटेल्स ये नहीं दे पा रहे हैं। तो इसके पहले कि हम आगे डिटेल में जाएं, study iq का जो प्लेटफॉर्म है आपको बहुत ही डिटेल तरीके से LIVE Foundation Classes कवर कराता है। उसमें आप देख सकते हैं जैसे इसमें कि हम लोग सारे टॉपिक्स को डिटेल में कवर करते हैं। उसमें क्रक्स मिलता है आपको क्लास के पहले, क्लास के बाद, जो भी फैकल्टी, जो एक्सपर्ट फैकल्टी क्लास लेता है, जो भी वो क्लास में लिखते हैं उसको एक एक्सपर्ट टीम सुनती है, मेंटोर्स की, सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट उसको दोबारा गो थ्रू करता है और फिर उसको नोट्स को अपडेट करता है। विद इन 24 आवर्स आपको हिंदी और इंग्लिश, जी हाँ हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको नोट्स मिलेंगे। साथ साथ डेली आंसर राइटिंग आपकी होगी, इंस्टेंट फीडबैक आपको 24 घंटे के अंदर मिल जाएगा और पर्सनल मेंटोरशिप, ये सारी चीजें आपको मिलेंगी मात्र अट्ठारह हजार रुपए में। उसमें भी अगर आप डिस्काउंट लगा देंगे, डीप लाइव कोड यूज करेंगे तो आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। साथ साथ आप सेम कोड यूज कर सकते हैं मेरे सोशियोलॉजी ऑप्शनल के लिए, जो कि Batch 1 स्टार्ट हो रहा है, क्लोज हो जाएगा 12 दिसंबर से। तो अगर आप अभी ऑप्शनल नहीं डिसाइड कर पाए हैं, सोशियोलॉजी अगर लेना चाहते हैं तो फटाफट जुड़ सकते हैं मेरे साथ इस कोर्स के लिए। तो अगर हम देखें Amit Lodha के बारे में थोड़ा इनका बैकग्राउंड देख लेते हैं। 48 ईयर ओल्ड IPS ऑफिसर हैं, ग्रेजुएशन इन्होंने प्रेस्टिजियस आईआईटी दिल्ली से करी थी, इंजीनियर हैं और फर्स्ट अटेम्प्ट में इनका आईआईटी में सिलेक्शन हो गया था। बट किसी इवेंट में और एक शो में इन्होंने बताया भी, अपनी बुक में भी मेंशन किया हुआ है कि इनका एक्सपीरियंस आईआईटी का उतना अच्छा नहीं रहा। जनरली उस समय अगर आप देखेंगे तो आईआईटी में अपने आप के चैलेंजेस होते हैं, जब आप देखेंगे ऑलमोस्ट सारे ही लोग बड़े ब्रिलियंट होते हैं, तो एक अलग लेवल का कॉम्पिटिशन होता है। तो ही he had mentioned that he went into depression, had suicidal thoughts और मार्क्स भी उनके सफर हुए। बाद में लाइफ चेंजिंग इवेंट हुआ जिसके बाद ही thought about UPSC civil services. और बिहार में काफ़ी फेमस हैं, काफ़ी ज़्यादा अपराइट ऑफिसर माने जाते हैं। इन्होंने जो बुक लिखी है बिहार डायरीज 2018, इसमें उन्होंने बताया कि कैसे one of the most notorious Mahato gang, Chandan Mahato और उसके भाई और इसके जो साथियों को कैसे उन्होंने अरेस्ट किया। एंड इनकी सेकेंड बुक भी है लाइफ इन द यूनिफॉर्म, जो 2021 में पब्लिश हुई थी, जहां पे इन्होंने अपनी UPSC जर्नी के बारे में बताया, जो काफ़ी लोगों को, जो एस्पिरेंट्स हैं वो उसको काफ़ी ज़्यादा अच्छी मानते हैं। और अपनी ब्रेवरी के लिए, अपनी सेवा के लिए इनको prestigious president's medal, police medal भी मिला हुआ है for meritorious service, police medal for gallantry भी, गैलेंट्री भी मिल चुका है, and the internal security medal for several of his operations in Bihar, specially against Naxalite. तो ये तो इनका एक बेसिक बैकग्राउंड है। और अगर हम देखें आ, कि जो केस बना है एक्चुअली में ये क्या केस है, तो मेन प्रॉब्लम जो यहाँ पे आई है कि जो स्पेशल विजिलेंस यूनिट का कहना है बिहार की, ये जो एफआईआर फाइल की गई है श्री amit lodha के खिलाफ, उनका ये कहना है कि उन्होंने अपनी पोजीशन का फायदा उठाया है, मिसयूज किया है अपनी पोजीशन का as a government officer to make financial gains. और कंप्लेंट में यह भी पाया गया कि amit lodha जो हैं उन्होंने एक डील बनाई थी with the production house Friday Story Teller, जिसने पूरी सीरीज को शूट किया है, और नेटफ्लिक्स तो खैर खैर एक प्लेटफॉर्म है, और ये सब सारा किया इन्होंने while he was serving as an IPS officer. माना जाता है कि इनके कुछ फिल्म स्टारों के साथ काफी अच्छे कनेक्शंस हैं। इनफैक्ट इनकी बुक का भी जो फॉरवर्ड है ट्विंकल खन्ना ने लिखा है, बिकॉज अक्षय कुमार इनके अच्छे दोस्त माने जाते हैं। एंड uh, साथ साथ जो एफआईआर है उसका कहना है कि ये एक एस्टैब्लिश्ड ऑथर नहीं है, तो ये ऐसी कोई डील साइन नहीं कर सकते थे वेब सीरीज के लिए, और खासकर उसमें मॉनेटरी ट्रांजैक्शन तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता था, because that is a violation of the All India Civil Services Conduct Rules. ऐसा पाया गया है कि इनके पास बारह हजार तीन सौ बत्तीस रुपए तो मिले ही मिले हैं, उसके अलावा अड़तीस लाख से ज्यादा का पैसा इनके वाइफ के अकाउंट में मिला है, जो कि नेटफ्लिक्स या उनके किसी, अगर आप देख सकते हैं, प्रमोटर प्रोड्यूसर की तरफ से आया है। तो ये transaction of illicitly acquired wealth जो है ये बहुत बड़ा कारण बना है इनके खिलाफ इंक्वायरी का और सस्पेंशन का, जो अभी फर्दर इन्वेस्टिगेट किया जाएगा by a superintendent of police rank के ऑफिसर द्वारा। तो अगर हम रूल्स की बात करें कि एग्जैक्टली रूल्स क्या कहता है, तो पहले सेक्शन 120 बी और section 168 of the Indian Penal Code देखेंगे। Section 120 B of the Indian Penal Code बोलता है कि कोई भी अगर एक पार्टी है to a criminal conspiracy other than a criminal conspiracy to commit an offence punishable as mentioned above shall be put into imprisonment for a term not exceeding six month. तो ये तो एक तो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी को लेकर है। जो मेन कंसर्न है यहाँ पे कि अगर कोई पब्लिक सर्वेंट है, section 168 of the Indian Penal Code बोलता है वो वो being legally bound as such public servant not engage in trade engages in trade shall be punished with simple imprisonment for term which may be extended to one year or with fine or with both. साथ साथ प्रिवेंशन ऑफ corruption का तो इनके ऊपर खैर लगा ही हुआ है, जो दोनों सेक्शन है पीओसीए के, जो बाद में 2018 में अमेंड हो गया था। तो ये दो मेजर प्रोविजन जिसके अंदर इनको सस्पेंड किया गया है पेंडिंग फर्दर इंक्वायरी। अभी इनको अरेस्ट नहीं किया गया क्योंकि वो अभी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस रैंक के ऑफिसर इसकी इंक्वायरी करेंगे। बात कर लेते हैं All India Civil Services Conduct Rules की। तो All India Civil Services Conduct Rules अगर आप देखेंगे 1968, जिसको बाद में थोड़ा अमेंड भी किया गया है, उसके अगर आप सेक्शन 14 पे जाएंगे, सेक्शन 14 बोलता है कि कोई भी civil servant, All India civil servant ना ही पैसे लेंड कर सकता है, बोरो कर सकता है, डिपॉजिट कर सकता है money as a principal or an agent with any person or firm or private limited company within the local limits of authority, या फिर लेंड कर सकता है money to any person in interest or any manner whereby return of in money or kind is charged or paid. मतलब कोई भी ऐसी फाइनेंशियल एक्टिविटी में वो इन्वॉल्व नहीं हो सकता है जो कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पैदा करे उनकी पोजीशन ऑफ पावर में रहते हुए। सिमिलरली अगर हम बात करें आज के टाइम पे जो इतने सारे यंग सिविल सर्वेंट्स हैं जिनको ये चीज समझनी शायद चाहिए कि इन्फ्लुएंसर्स बहुत सारे बन गए हैं, तो सिविल सर्वेंट्स कम इन्फ्लुएंसर जो हैं उनके लिए प्राइम मिनिस्टर मोदी ने लास्ट टाइम फाउंडेशन कोर्स के बिगिनिंग में बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज भी दिया था कि आप फियरलेस बनिए, विदाउट फियर डिसीजन लीजिए अगर आप सही हैं, और अपने आप को सोशल मीडिया पे थोड़ा प्रमोट करना बंद करें। तो आई थिंक वहां से काफी लोगों को हिट ले लेना चाहिए था कि as a true officer, as a true civil servant, I think it is important कि आप जो काम कर रहे हैं वो ज्यादा important rather than promoting it in social media. Similarly सवाल ये भी उठता है कि एज अ सिविल सर्वेंट क्या आप बुक लिख सकते हैं? बुक लिखने के लिए एज सच कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आप देखेंगे जो all India civil services conduct rule है, सिर्फ उसका रूल नंबर सिक्स वायलेट नहीं होना चाहिए कि अगर वो बुक लिखी गई है किसी लिटरेरी, प्योरली लिटरेरी, आर्टिस्टिक और साइंटिफिक कैरेक्टर के लिए, तो उसके लिए सरकार से भी परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। बट अगर वो थोड़ी मसालेदार बुक है, सरकार को क्रिटिसाइज करने के लिए बनी है, या फिर ऐसा है जहां पे बहुत ज्यादा आपको फाइनेंशियल गेन हो सकता है, उसके लिए आपको अपने सीनियर ऑफिसर या डिपार्टमेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी। Otherwise there is no such restriction on writing and publishing a book. Nevertheless, इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो आज के टाइम पे ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट हो चुका है कि as a civil servant you have to be very very careful for what you are doing, because everything you know is under scrutiny. अभी रिसेंटली आपने देखा होगा आईएएस ऑफिसर अभिषेक अभिषेक सिंह की भी कहानी, जहां पे उन्होंने ट्विटर पे और इंस्टाग्राम पे फोटो शेयर कर दी थी as an election observer in Gujarat, और तुरंत इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने उसको पब्लिसिटी स्टंट कहते हुए उनको वहां से हटा दिया था। तो दोस्तों, ऐसी और भी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन और भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम लोग इस प्लेटफॉर्म पे लाते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और साथ साथ सक्सेस इन Prelims प्रोग्राम को ज्वाइन करने के लिए यूज करें कोड डीप लाइव, जो मिलेगा मात्र छह हजार रुपए में। Live Classes के साथ साथ आपको तीन महीने Prelims रिलेटेड सारी चीजें कवर करा दी जाएंगी with test series. That is the most important aspect. मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में। Till next time, thank you so much and जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।